नमस्कार, मैं सारिका श्रीवास्तव, स्वागत है आपका INN24 में। बढ़ते हैं Jharkhand की खबरों की ओर। चतरा जिले के जोरी स्थित एनएच-99 पर अपराधियों द्वारा लूटे गए ट्रक को पुलिस मामले का उद्भेदन कर लिया है। इस मामले में पुलिस ने तीन लोगों को गिरफ्तार कर लिया है। यह जानकारी जोरी थाना में पुलिस निरीक्षक प्रमोद पांडे ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दी। उन्होंने बताया कि वशिष्ठ नगर थाना अंतर्गत एनएच-99 जोरी चतरा मुख्य पक्की सड़क पर तरबनवा के समीप दिनांक 8/3/2022 रात, रात्रि के समय 14 चक्का ट्रक को बिना नंबर अंकित बोलेरो से चार अज्ञात अपराधियों ने लूट लिया था। इस आरोप में वशिष्ठ नगर थाना कार्ड संख्या 1922 दिनांक 9/3/2022 धारा 392 आईपीसी दर्ज किया गया था। पुलिस ने इसमें से तीन अपराधियों को गिरफ्तार कर लिया है। चतरा पुलिस अधीक्षक राकेश रंजन ने गुप्त सूचना के आधार पर कांड में लूटा हुआ ट्रक, पैसा व उस पर लोड कोयला को बरामद किया है। कांड में संलिप्त अज्ञात अपराधकर्मियों को पुलिस ने 24 घंटे के अंदर कांड का उद्भेदन कर तथा कांड में शामिल अपराधकर्मियों को साथ ही साथ गिरफ्तार भी कर लिया। गिरफ्तार अपराधियों में संदीप पासवान पिता राजेंद्र पासवान, विनोद कुमार उर्फ बीरू डॉन पिता परशुराम यादव, रवि रंजन सिंह पिता पुनीत सिंह शामिल हैं। ये सभी जिला गया Bihar के रहने वाले हैं। इनके पास से लूटा हुआ ट्रक 14 चक्का, ट्रक पर लदा कोयला करीब 15 टन एवं एक मोटरसाइकिल पैशन एक्सप्रो, तीन MOBILE और लूटा हुआ पैसा दस हजार रुपया भी बरामद किया गया। छापेमारी अभियान में प्रमोद पांडेय, थाना प्रभारी गुलाम सरवर, ओम शरण, दीपक रजक समेत आईआरबी तीन सेट के जवान शामिल थे।